नमस्कार दोस्तों, आप सभी का SAI REPAIR में स्वागत है। ये वीडियो होने वाली है carburetor overflow की problem के ऊपर। जब भी आप अपनी motorcycle को स्टैंड पे लगाते हो, चाहे वो साइड स्टैंड हो चाहे वो सेंटर स्टैंड हो, तो कुछ देर के बाद यहाँ से petrol overflow होकर के जो petrol का यहाँ पे drain pipe दी होती है यहाँ से लीक होते हुए निकलता रहता है और आपको जो है वो इसके बारे में पता भी नहीं चलता है अगर आपका यहाँ पे ध्यान ना जाए, आप इसे अपने आप ना देख पाएँ। और अगर मान लीजिए कि आपकी motorcycle की जो एवरेज है वो एकदम से कम हो गई है, मान लीजिए कि इसकी जो एवरेज है वो पहले पचास की आती थी और एकदम से जो है वो कम हो गई है, तीस या चालीस की एवरेज दे रही है, तो इसके पीछे का एक कारण जो है वो petrol overflow भी हो सकता है। तो आप देख सकते हैं कि जैसे ही मैं अपने इस टी को ऑन करता हूँ petrol ऑन हो जाता है और थोड़ी देर के बाद यहाँ से जो है वो carburetor की drain pipe जो है यहाँ पे ये देख सकते हैं आप कि petrol जो है वो overflow होकर के निकलना शुरू हो जाता है। तो इसके पीछे में मेनली दो ही कारण होते हैं, या तो जो इसकी float needle है वो उसमें कहीं पे कचरा होगा या वो ख़राब हो गई होगी, और जो इसका ये float लगा रहता है उसमें या तो क्रैक आ गया होगा तो भी ये problem आ सकती है। तो यही दो मेन कारण होते हैं। और ये पता लगाने के लिए कि इसमें क्या problem है, हमें इसे जो है वो carburetor को बाहर निकालना पड़ता है। तो इसे ओपन करने के लिए यहाँ पे जितनी भी पाइप्स लगी हैं, जैसे ये इनलेट पाइप है और यहाँ पे हमारी ये चोक केबल है और जो थ्रोटल केबल है, ये सब कुछ हमें remove करना है। और यहाँ पे ये सेंसर लगा हुआ है, ये भी remove करना है। तो ये सब कुछ remove करके इसे ओपन करके बाहर निकालना है। मेरी motorcycle में तो एक सीवी टाइप का carburetor लगा हुआ है। अगर आपकी motorcycle में एक सिंपल carburetor होगा तो आपको कुछ भी ओपन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जैसे ये petrol टैंक वगैरह, और आप सिंपली जो है वो carburetor को यहाँ से ओपन करके इसकी जो होजेज हैं इनको ओपन करके निकाल सकते हैं। लेकिन सीवी टाइप के carburetor को ओपन करने के लिए आपको petrol टैंक जो है वो अपना remove करना पड़ता है, साथ में जो सीट्स वगैरह का सीट है और इसके जो साइड पैनल्स हैं उन्हें भी ओपन करना पड़ता है। तो मैं अभी इन साइड पैनल्स और सीट कवर और साथ में इस petrol टैंक को ओपन कर लेता हूँ। carburetor की सभी केबल्स को ओपन करने से पहले इसका जो रिजर्वायर है इसे आपको ड्रेन कर लेना चाहिए। तो वैसे तो यहाँ पे एक drain pipe लगी रहती है, मेरे केस में वो नहीं है, तो मैं इस जगह पे एक कंटेनर लगा के इसे ड्रेन कर लूँगा। सबसे पहले हमें इस थ्रोटल सेंसर को निकालना और इसे निकालने के लिए सिंपली इसे इस तरह से आपको बाहर की तरफ को निकाल लेना है। ये आसानी से बाहर निकल जाता है। और उसके बाद में हम जो इसकी ये जो थ्रोटल केबल है इसे निकालेंगे और इसे निकालने के लिए आपको एक टेन एम एम के स्पैनर की मदद लेनी है और इस नट को पहले लूज़ कर लेना है। Then आपको इसे इस तरह से जो है वो घुमा के इसे बाहर निकाल लेना है। जैसे ये लूज़ हो जाए इसे ऊपर उठा के इसे आप बाहर निकाल लें और यहाँ से इसकी जो केबल है इसे लूज़ कर लें।
Then इसके बाद में हम जो इसकी चोक केबल को ओपन करेंगे, उसके लिए हमें एक ट्वेल्व एम एम का जो स्पैनर है उसका यूज़ करना पड़ेगा और इसका जो ये नट है ये हम ओपन कर देंगे। इसके बाद में आपको जो एक इस तरह का क्लैंप जो वो इस तरफ में लगा रहता है उसका जो स्क्रू है वो ओपन कर लेना है। मैं अपने केस में पहले ही ओपन कर चुका हूँ और बेस्ट रहता है कि आप इसे जो है वो इस जगह से अपने हेड के पास से ही ओपन करें, क्योंकि इससे आपको इसे निकालने और वापस इंस्टॉल करने में आसानी रहती है। तो आपको इसका जो ये आठ एम एम का बोल्ट है इसे ओपन कर लेना है। ऐसा ही एक बोल्ट दूसरी तरफ भी होगा, उसे भी आपको ओपन कर लेना है और फिर इसे बाहर की तरफ हम इसे खींच लेंगे। दोनों बोल्ट जो वो निकल चुके हैं। अब हमें जस्ट इसे बाहर की तरफ को खींच लेना है। तो ये हमारा carburetor जो वो बाहर निकल चुका है। और जब भी आप अपने carburetor को बाहर निकालते हैं तो इस जगह पे हेड पे जहाँ पे हमारा carburetor लगता है इस जगह पे आप कोई कपड़ा जो वो ज़रूर लगाएं, ताकि इसके अंदर जो वो कहीं से भी डर्ट वगैरह ना चली जाए। हमें overflow की problem को solve करने के लिए इसकी बैक साइड को ओपन करना पड़ेगा, लेकिन आप देख सकते हैं कि मेरे केस में ये बहुत ज़्यादा dirty है और ऐसे में इसे ओपन करना सही नहीं रहेगा, क्योंकि ये डर्ट जो है बाद में अंदर जा सकती है। तो सबसे पहले इसे हमें जो वो क्लीन कर लेना है। आप इसके ऊपर थ्रोटल बॉडी क्लीनर का भी यूज़ कर सकते हैं, चाहे आप इसे petrol से क्लीन कर लें, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप इसे अच्छी तरह से पहले क्लीन कर लें। तो इसे मैं पहले जो वो अच्छी तरह से क्लीन कर लेता हूँ, उसके बाद इसे हम ओपन करेंगे। जितनी मुझे ज़रूरत थी उतना मैं इसे क्लीन कर चुका हूँ। और इसके बाद में हम इसे जो इसके जो ये साइड पे दो स्क्रू लगे रहते हैं इन्हें ओपन कर लेंगे। इसके बाद इसका जो कवर है वो सिंपली ऊपर उठा लेना है और आप देख सकते हैं कि इसमें कितनी ज़्यादा गंदगी है। तो ये वीडियो वैसे इसके ऊपर नहीं है कि इसे आप किस तरह से क्लीन करें, इसकी डीप क्लीनिंग के ऊपर जो वीडियो है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो हमें जो है वो इस float और इस float needle से ही काम है। तो अभी हम इसे ओपन करके इंस्पेक्ट करेंगे। तो इसे ओपन करने के लिए यहाँ पे जो एक स्क्रू लगा है हमें इसे ओपन करना है पहले, और इसके बाद में हमारा जो ये float और इसकी जो float needle है वो दोनों बाहर निकल जाएंगी। तो अभी हम इन्हें साइड पे रखते हैं और सबसे पहले इसका जो ये होल है इसे आपको इंस्पेक्ट करना है कि इसमें कोई भी गंदगी वगैरह तो नहीं है, क्योंकि अगर हुई तो आपको उसे पहले क्लीन कर लेना है, क्योंकि गंदगी वगैरह की वजह से भी यहाँ पे जब वो ये प्रॉपरली आपकी जो नीडल है वो इस पर बैठ नहीं पाती है। तो इसे हम बाद में थोड़ा डीपली भी क्लीन कर लेंगे।
और उसके बाद में आपको जो इसकी ये float needle जो है वो इसे इंस्पेक्ट कर लेना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसकी थोड़ी कंडीशन तो ठीक है, लेकिन इसके ऊपर जो है वो काफ़ी ज़्यादा कचरा लगा हुआ है। तो इसे हम एक क्लीन क्लॉथ की मदद से जो है वो साफ़ कर लेंगे। और मान लीजिए कि अगर ये ख़राब हो तो आप इसे चेंज कर लें। तो मेरे केस में तो ये अभी ठीक लग रही है बिल्कुल, इसकी जो रबर है वो बिल्कुल सही है और जस्ट इसे जो वो एक क्लीनिंग की ज़रूरत है, तो इसे हम अच्छी तरह से क्लीन कर लेंगे। और इसके बाद में हमें जो इस float को भी इंस्पेक्ट कर लेना है, क्योंकि ये दूसरा कारण रहता है कि ये कहीं से अगर क्रैक होगा तो इसके अंदर में petrol चला जाएगा और ये भी प्रॉपरली वर्क नहीं करेगा। तो ये भी मेरे केस में बिल्कुल सही है। तो मुझे लगता है कि यहाँ पे ही कोई कचरा वगैरह हो सकता है कि वो होगा, उसकी वजह से यहाँ से petrol लीक हो रहा था, overflow हो रहा था। तो हम इसे भी अच्छी तरह से क्लीन कर लेंगे। इसे क्लीन करने का एक बहुत ही अच्छा तरीका ये रहता है कि आप इसमें एयर ब्लो कर दें, या फिर अगर आपके पास कोई भी क्लीनर है तो उसे इस तरह से इसमें स्प्रे कर दें और ये दूसरी तरफ से पाइप से निकल जाएगा और जो भी कचरा होगा वो साथ में इसके निकल जाता है। और आप चाहें तो इसे ऑपोजिट साइड में भी इस तरह से ब्लो कर दें। ये देखिए, तो इस तरह से करने से जो भी कचरा इसमें होगा वो सारा निकल जाएगा। और मान लीजिए कि इस होल को क्लीन करने के लिए आपके पास ना तो कंप्रेस्ड एयर है और ना ही कोई आपके पास क्लीनर का कंप्रेस्ड can पड़ा हुआ है, तो ऐसे में आप इस फ्यूल लाइन की जो पाइप है उससे आप इसमें अपने माउथ से ब्लो कर सकते हैं और जितना भी इसमें कचरा वगैरह होगा वो अपने आप ही निकल जाएगा। और उसके बाद इसे चेक भी करने का एक तरीका ये है कि आपकी जो ये float needle है इसे इस तरह से लगाएं और इसे हल्का सा आपको दबाना है और यहाँ से अपने माउथ से जो ब्लो करना है, तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि अगर यहाँ से कोई भी एयर जो वो बाहर नहीं निक, निकलती है जब आप इसे ब्लो करते हैं, तो इसका मतलब आपकी जो नीडल है वो बिल्कुल सही है। आपको इसे ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, अगर आप ज़्यादा प्रेस करेंगे तब तो ये ब्लॉक ही रहेगा, लेकिन आपको हल्का सा प्रेस करना है। और चाहे तो आप इसमें जो float लगा के भी इसे चेक कर सकते हैं। अभी मैंने जो इसकी जो अच्छी तरह से क्लीनिंग कर ली है और इस नीडल को भी अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है। और अब हम जो इसकी सिंपली जो इसकी जो हमने डिसअसेंबली जैसे की थी उसी तरह से इसकी जो असेंबली हम कर देंगे। हमें float needle को float पे इस तरह से लगा देना है वापस से, और उसके बाद ही इसे इसमें इसकी पोजीशन पे रखना है, नहीं तो ये काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता है इसे लगाना। और उसके बाद में इसका जो हमने स्क्रू निकाला था उसे लगा देंगे।
और इसके बाद में इसका जो कवर है वो लगा के हम इसे जो वो टाइट कर देंगे और फिर मैं इसे जो है वो motorcycle में दोबारा से इंस्टॉल करके आपको दिखाता हूँ कि problem solve हुई या नहीं। मैंने जो वो सब कुछ असेंबल कर लिया है और पेटकॉक को ऑन किए हुए मुझे जो है वो तकरीबन दस मिनट से ऊपर हो चुके हैं और आप चेक कर सकते हैं कि यहाँ से कोई भी petrol अब लीक नहीं कर रहा है, overflow नहीं कर रहा है। जो हमने इसकी नीडल को साफ़ किया है उसकी वजह से हमारी जो petrol overflow की problem है वो बिल्कुल ही solve हो चुकी है। और एक टिप मैं आपको देना चाहता हूँ, जब भी आप इस तरह की overflow की problem को solve करते हैं तो उसके बाद आपकी जो ये पेटकॉक है इसे आप ज़रूर चेक करें, इसे ओपन करके क्लीन कर लें अगर क्लीनिंग करने की ज़रूरत हो, क्योंकि इसमें जो है वो कचरा जमा हो जाता है और वही कचरा आपका बाद में petrol पाइप से होके वहाँ चला जाएगा और फिर से ये overflow की problem जो है वो आ सकती है। और साथ ही में आप अपने petrol टैंक को भी चेक कर लें कि इसमें भी कहीं कोई कचरा वगैरह तो नहीं है या रस्ट तो नहीं लगी है, तो उसे भी अगर क्लीन करने की ज़रूरत हो तो उसे भी क्लीन कर लें। और पेटकॉक को किस तरह से क्लीन करना है उसके ऊपर का जो वीडियो है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और ऐसी ही आगे आने वाली वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।